मुश्किल वक्त दुनिया का सबसे बड़ा जादुगर है क्योंकि वो एक पल में आपके चाहने वालों के चेहरों से नकाब हटा देता है इंसान को इंसान धोका नहीं देता बलकि उसकी उमीदे देती है जो वो दूसरों से रखता है जो इंसान आपके शब्दों का मूली नहीं समझते उस इंसान के सामने मौन रहना ही बहतर है किसी के छोड़ जाने पर जादा चिंता न करे गलत लोगों को जाना पड़ता है ताकि आपके जीवन में अच्छे लोग आ सके हनुमान जी के जीवन से आपको ये बात जरूर सीखना चाहिए कि जीवन में बड़ा लक्ष बनाओ और उस लक्ष को हासिल करके दिखाओ जब समुद्र पार करके सीता जी को ढूड़ने जाना था तो सभी लोग ने मना कर दिया था लेकिन सिर्फ हनुमान जी ही थे जिनोंने समुद्र को पार भी किया और सीता जी को ढूड़न निकाला चानकी की ये बात हमेशा याद रखना कि कभी भी अपने सीक्रेट को किसी के साथ साजह मत करो क्योंकि ये प्रबर्ती आपको बर्बाद कर देगी गीता और कुरान कभी आपस में लड़ते नहीं है और जो इनके लिए लड़ते हैं वो इनहें कभी पढ़ते नहीं है दुनिया की सबसे सस्ती मजदूर पत्नी होती है क्योंकि जिन्दगी भारू से इस भ्रम में रखा जाता है कि वही इस घर की मालकिन है पैसा नमक के तरह होता है जो जरूरी तो है लेकिन जरूरत से जादा हो जाए तो जिन्दगी का स्वाद बिगार देता है जिन्दगी में एक बात हमीशे एद रखना बड़ा नोकर बनने से अच्छा है छोटा मालिक बन जाना ताकि खुद भी खुश रख पाओ और अपनों को भी खुश रख पाओ किसी के सामने गिरगराने से ना तो आपको इज़त मिलती है और ना ही महबबत इसलिए आप अपने स्वाभिमान को हमीशा बनाए रखो यदि आप में काबिलियत होगी तो वो खुद चल कर आपके पास आएगा नाराज नहोना ये सोचकर कि काम मेरा और नाम किसी और का हो रहा है क्योंकि यहां सदियों से रुई और तेल जलता है लेकिन लोग कहते हैं कि धीपक जल रहा है किसी इंसान को धोका देकर ये कभी मत समझना कि आप कितने चालाख हो बस ये सोचना कि उस इंसान को आप पर कितना ज़्यादा भरोसा था ये इंसान भी बड़ा खुदगर्ज है यदि किसी को पसंद करता है तो उसकी बुराईया नहीं देखता और यदि किसी को ना पसंद करता है तो उसकी अच्छाईया नहीं देखता जीवन में एक बात हमेशायद रखना कि मैदान में अहरा हुआ इंसान फिर भी जीच सकता है लेकिन मन से अहरा हुआ इंसान जीवन में कभी नहीं जीच सकता इस वाणी में भी अजीब शक्ती है कड़वा बोलने वालों का शहद तक नहीं बिखता और मीठा बोलने बालों की मिर्ची भी बिख जाती है कोई भी इंसान अपने आपको ऐसे ही नहीं बदलता जीवन में कुछ ऐसी घटनाय होती है जो अस इंसान को बदलने पर मजबूर कर देती है जब तक एक बेटा खुद बाप न बन जाय तब तक उसे अपने पिता के दोरा लिया गया हर निर्ने गरत लगता है जब तक आप काम के हैं तब तक ही लोग आपको याद करेंगे क्योंकि दीपक जलने के बाद माजिस की तीली को फेक दिया जाता है ये माईने नहीं रखता कि आप सफल है या फिर नहीं माई ने ये रखता है कि आपके अंदर जितनी काबिलियत है आप उतने सा फल है या फिर नहीं इदे वीडियो पासंद आया तो शेर जरूर अगले वीडियो में फर्म होते हैं